मैंने चेयरमैन साहब से बात किया, फोन लगाया तो चेयरमैन साहब मुझे बोल रहे हैं भाई साहब रिजल्ट एक तारीख के साथ को निकालेंगे कि कल कौन पेपर देने जाएगा और कौन नहीं जाएगा, और एडमिट कार्ड उसकी अगली सुबह कि तुझे यहाँ जाना है उसको वहां जाना है। इससे क्या होगा? हर चीज को देने का आ रही है टोटल सैंतीस हजार चार सौ नौ, मतलब कि जो बहुत बड़ी संख्या है एक, ठीक है। लेकिन आपको क्या लगता है खाली वैकेंसी निकालने से बच्चा खुश हो गया? अगर मुझे किसी को खाना खिलाना है, कोई मुझसे दो रोटी मांगने आया है, भूखा है, और मैं उसके मुंह पे रोटी फेंक के मार दूं तो ये मैंने बहुत अच्छा काम कर दिया। बताओ, रोटी देने का भी एक तरीका है, अच्छे से प्लेट में सजा के, सब्जी के साथ, अचार के साथ, प्याज के साथ धीरे से सरकाएंगे कि लो भाई साहब खा लो, बैठो शांति से। ये तो तरीका होता है ना किसी चीज को देने का। वैकेंसी निकाल दी बहुत, प्री से एक महीना पहले तुम कहते हो कि हम सिलेबस बदल देंगे पूरा। जो बच्चा कभी जीएस को बेचारा भाव नहीं देता था, तुमने अचानक से जीएस डाल दी और तुमने बताया इतना लेट, कोई बात नहीं, ये सब भी वो बर्दाश्त कर रहा था। उसके बाद क्या हुआ, तुमने कल उसको एक सदमा दे दिया कि रिजल्ट से पहले ही तुमने ये बता दिया कि हम दो तारीख से मेंस का एग्जाम लेंगे। चौबीस दिन पहले बच्चा सोच रहा था रिजल्ट आएगा उसके एक डेढ़ महीने बाद, चलो पेपर होगा, अपना अच्छे से तैयारी तो कर ही रहा था। ऐसा नहीं है कि उसने दो महीने खराब कर दिए, लेकिन इन दो महीने में वो कितना पढ़ लेता चारों सब्जेक्ट से। तुमने चारों सब्जेक्ट्स में टीयर टू को डिवाइड किया, तुमने सिलेबस बढ़ा दिया कम करने के बजाय। बच्चा पढ़े तो पढ़े कैसे, ये क्या तरीका है? मैं ये पूछना चाहता हूँ एसएससी चेयरमैन से कि ये तरीका क्या है और द मेथड कुछ भी देने का। आपके लोग लगा के बैठे हैं, डरते हैं किसी और से कि हम बर्बाद कर देंगे सबको, ये एकदम तरीका ठीक नहीं है। अब रिजल्ट में सुनने को आ रहा है, मैंने चेयरमैन साहब से बात किया, फोन लगाया तो चेयरमैन साहब मुझे बोल रहे हैं भाई साहब रिजल्ट एक तारीख के साथ को निकालेंगे कि कल कौन पेपर देने जाएगा और कौन नहीं जाएगा, और एडमिट कार्ड उसकी अगली सुबह कि तुझे यहाँ जाना है उसको वहां जाना है। इससे क्या होगा? हर चीज को देने का एक तरीका होता है, प्रॉपर वे होता है कि भाई हमने नोटिफिकेशन निकाला, ये नोटिफिकेशन का तरीका है। जब यूपीएससी ने, मैं आपको यूपीएससी के बारे में बताता हूं कि जब यूपीएससी ने पहली बार सीसेट हटाया था, क्वालिफाइंग किया था, तो पेपर को तीन महीने आगे शिफ्ट कर दिया था ताकि बच्चा उसके लिए प्रिपेयर तो हो, हम उसे वक्त तो देंगे प्रिपेयर होने का। आप तो वक्त ही नहीं देना चाहते, तो तुक्के में नौकरी फेंक के मारोगे क्योंकि तुम्हारे मामा के फूफा के लड़के ने फॉर्म भरा है तो मैं उसको भी सिलेक्ट कराना है, उसको तुम सब कुछ पहले से बता के रखा हुआ है कि ऐसा ऐसा पेपर होगा बेटा पढ़ना शुरू कर दो। प्री क्वालिफाइंग हो गया, जो बच्चे इंटेलिजेंट नहीं है, पढ़ा लिखा नहीं है, तो पढ़ने लिखने का मौका तो दो। तो चलिए कोई बात नहीं है, वैसे खुशी की बात है, बट इस खुशी को कैसे सेलिब्रेट करें समझ में नहीं आ रहा। अलग अलग तरीके के सदमे दे रहे हैं, कल ये बात।